चोपड़ा जो किसने यूटूब चैनल पर मैं हरसाई चोपड़ा आपका हर्दिक स्वागत गरता हूँ, मेरे प्यारे बच्चों इस वीडियो में मैं आपको एक गुड नियूज देनी जा रहा हूँ और वो ये है कि मद्यपरदेश स्टेट में 50% प्राइवेट सीट ओन गॉर्मेंट फीच वाला नियम लागू हो चुका है हालांकि अभी तो ये PG काउंसलिंग के लिए लागू हुआ है मगर ये MBBS के लिए भी लागू होगा क्योंकि NMC का ये रूल UG वर PG दोनों के लिए है क्योंकि PG की काउंसलिंग अभी स्टार्ट हो चुकी है इसलिए PG में लागू हो रहा है और MBBS की काउंसलिंग स्टार्ट होगी तब उसमें लागू हो जाएगा केरिला और तमिलाडू स्टेट के हाई कोट ने तो ये अपने अपने स्टेट में लाबू नहीं किया है मगर मद्दे प्रदेश ने इस नियम को बिना कोट गए ही शुरुआत कर दी है क्योंकि MP स्टेट फीज के मामले में स्टूडेंट के फेवर में है यहां पर गॉर्मेंट और प्राइवेट कोलेजेज में पहले से ही मुख्यमंत्री मेधावी योजना और जनकल्याण योजना स्टूडेंट को जिसके तहट स्टूडेंट की गॉर्मेंटे द्वारा ये स्टूडेंट दी जाती है तो इस state में अगर private colleges को subsidy भी दी जाती है तो ये इसमें state को कोई problem नहीं होगी PG के लिए जो notice निकला है उसमें साब कहा गया है कि private colleges की 50% government seat पर जो fees है वो private colleges की 50% seat पर होगी याने कि इनमें private colleges में जो 15% NRI की seat है उनको अलग करने के बाद जो 65% seats बसती है private की उनमें 42.5% seat पर government fees होगी अब हम बात करेंगे कि क्या MP state में ये नियम लागू होने से MP state के अलावा जो other state के candidate है इनको भी कोई फायदा होगा तो यहाँ पर मेरे जबाब से आपको निरासा होगी जबाब ये है कि नहीं क्यूंकि मद्देप्रदेश state नाम से तो open state है मगर यहाँ पर other state candidate को private colleges में seat नहीं मिलती है ये on ground reality है इसका कारणी है कि यहाँ का नियम यह है कि यहाँ पहले मद्देप्रदेश state के candidate को seat दी जाएगी और मद्देप्रदेश state का कोई अगर candidate seat लेने के इच्छुक नहीं है और फिर भी vacant seat है यहाँ पर तो other state के candidate को seat मिलेंगी तो यह है सामने देखने में आया है पहले यह देखा गया है कि MP state के candidate को seat alert होने के बाद दूसरे state के candidate के लिए एक भी seat नहीं बसती है इसलिए other state candidate को इससे फाइदा नहीं होगा यह सिरफ MP state के candidate को ही फाइदा होगा अब क्या MP में लागू हो रहा है तो इस साल other state में भी यह rule लागू हो सकता है क्या क्योंकि यह rule तो सभी के लिए था तो इसके कोई संभावना नहीं लग रही क्योंकि MP ने इसकी पहले भी state को private medical college को इसके बारे में notice दिया था और उन्होंने इसके बारे में कोई oppose नहीं किया था मगर केरला और तमिलनाडू state के private college तो high court जा चुके हैं और वेस्ट बंगाल के private college भी supreme court पहुँच चुके हैं तो बाकी state में इस विशर पर ऐसी कोई तयारी भी नहीं कीगी तो ऐसे में नहीं लगता है कि बाकी states में इस साल यह rule लागू होगा तो यह जानकारी थी 50% private seat on government fees के rule के बारे में अगर आप counseling के बारे में जानकारी लेने साकते हैं तो हमारी book डाउनलोड कर सकते हैं इस वीडियो के description box में लिंक है या फिर हमारी website www.sopda.education.in से भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं इसमें मैंने पूरी जानकारी दे रखी है जो आपको जरूरत है counseling के बारे में आपको इससे काफी knowledge होगा जैसे यह आप यह डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे आप हमारी paid service भी ले सकते हैं तो यह जानकारी थी fees के बारे में मिलेंगे नई update के बारे में नए वीडियो में तब तक के लिए जै हैं